दहें के साथ भूंकर भी ना खाई ये 5 चीज़ें देखियें दहें हाना दोस्ता हुआरे शरी के लिए बहुत फायरिमन है इसमें कहीं तरह कि वारिटमिन्स, मिनरल्स, कार्बोहारिटेर्स और प्रोटीन पाया जाता है लेकिन आयर रिट के अनुसार कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो हमें एक समय पर एक साथ नहीं खानी चाहिए जैसे लेंच में हमने दो चीज़ें एक साथ खाली है ना थिर ऐसा होता है कि हमारे शरीर में सटिंग हम में लगती है तरहीं बार हमारे स्किन के ओपर पैचीज़ा में लगते हैं देही के साथ तर्बूस नहीं हाना। इससे बहुशी टख हो सकती है। और दोज़ए आपके शलीर के किसी भी हिस्जे में स्ललिंग आ सक्ती है। आपके टागों में या कहीं पड़ी सूजन आ सक्ती है। इसलिए भूल कर भी दही के साथ तरुबूस तो बिलकू भी ना है दूसरी चीज आपको ध्यानक नहीं है कि आपको ध्यानक नहीं करने हैं आपकी स्किम पर राइट राइट पैचीस हो सकते है तोचा पर आपके सफेज हैं के धबबे आँ सकते हैं दूध ओ याँ दाही हो दोनों के साथ, आपको मास मचली इसी चीजों का सेवण नहीं करिमा, क्योंकि बाद में आपको इससे परस्ताना बड़ सत पहें, इसलिए दूध ओ याँ दाही दोनों के साथ मचली खाने से बचेंगे। अबिली चीज आपको ध्यान अपनी के लिन आप दाइबुट भी के पिशंट है। आपको शुगर की समझ से आए गया पर आपको ओबर सिर्टी याने की मुर्कापा है। तब दूस्ता आपको सुभा सुभा खाली पर दाहीं के साथ चीनी का सेवन नहीं करना। बहुत लोग हैं दाहीं भी चीनी घुल को खापे हैं। लेकिन अधर आप दाइबुट पे किया ओवर सिर्टी सा परिशान हैं। तो दाहीं के साथ चीनी बुद्कुल भी नग आए। बहुत ही बुरी चीज है चीनी गोस्तों। बैबुटीस को बढ़ा सथी है आपके मोटापी को ये बढ़ा संट भी है। इसलिए भ्यान अगे कि सुबक खाली वेरग आप दाहीं के साथ चीनी कर सेमन तो बिंकुल ना तरे। साथी जा दरली चीज आपको दाहीं के साथ जनहीं खानी। वो है आम। दोस्तों आपने बहुत सारे लोगों को दाहीं के साथ आम खाते हूँ देखा हो लेकिन दोनों की तासीर अलग अलब है। दाहीं तासीर में ठंडा होता है और आम तासीर में करम होता है। यसे पेट में दर्द होने लगता है, टोकसिंस की मात्रा बढ़ जाती है। साथने डूद के साथ आपको कोर्डिंग नहीं पीना है। इसी के साथ कुछ मसाले जैसी की लोग का सेमन दहें के साथ बिलकूर भी ना करें। और एतनी आप दही के साथ दूद पीते हैं, तो आप दूद मन पीजी क्योंकि पेट में जाकर दूद भी दही मन जाएता। यह सबी चीज़े आपको ध्यान में रखनी हैं। इसी इंफरमेशन को अब साथ जाथ जाथ शेयर करें, सबी लोग वित पहुंचाएं। बहुत ही ज़रून इंफरमेशन हैं। और रेडियों के अच्छी लगे तो लाइक कर दीजी एक चैनल को सब्स्वाइब कर में। रेडियों के अच्छी देनलवाट